मूवी के स्टार्टिंग सीन में हमें खून से लटपत रूम में एक कपल को देखते हैं जिसमें लड़की का नाम सारा है और लड़के का नाम जेम्स है सारा को में एक जगा लेटा हुआ देखते हैं और सारा के दोनों हाथों में किलो को ठोका हुआ है बहुत ही बुरी तरीक से फिर दूसरी तरफ हम जेम्स को देखते हैं जिसको सेलिंग लटका रखा है हम रूम में चारो तरफ सिर्फ खून ही खून देखते हैं उस रूम में बहुत से औजार रखें हुए थे ऐसा लग रहा था कि मानो उन्हीं औजारों से उन कि उन औजारों पर खून भी लगा हुआ था फिर हम सारा को देखते हैं जो कि अपने आपको उस जगे से अजाद करने की कोशिश कर रही थी और वो इसमें काम्याब भी हो जाती है फिर वो जेम्स को ढूंडने लगती है यहां अब हमें जेम्स की तरफ दिखाया जाता है जह जेम्स को तुरंट मार कर सारा को ढूंडने निकल जाता है वो अपने साथ एक खतरनाक औजार भी ले लेता है फिर अब हम सारा को देखते हैं जो कि जंगल में भाग रही है अपनी जान बचा कर बट उसके पीछे जो वही खतरनाक इंसान पढ़ा हुआ है फिर सारा भागत से भागते एक जगा पहुचती है जहांके आगे अब रास्ता नहीं था और अब सारा के पास दो अप्शन थे या तो वो अपने आपको इस खतरनाक इंसान को सौप दे या उस चिट्टान से नीचे कूच जाए सारा सेकेंड ऑप्शन चूस करती है उसे उस इंसान के द्व ये दोनों इस जंगल के सेक्यर्टी आफिसर से इनफार्मेशन कलेक्ट करते हैं और रूट पता करके अपने सफर पर निकल जाते हैं पर इससे पहले इन्हे वही एक लेडी मिलती है और वो इन्हें एक अलगी रास्ता पताती है तिम्बर फॉल्स का रास्ता कहती है कि ये तुम्हें Timber Falls वाले रास्ते से जाना चाहिए, नीचर ब्यूटी देखते हुए, वहाँ पे इतना जादा Soldiers भी नहीं होंगे, जो कि तुम्हें परिशान कर सकें, फिर ये दोनों इसे Timber Falls वाले रास्ते पर निकल जाते हैं, क्योंकि इन्हें प्राइवेसी चाहिए थी, ये दोनों एक दुसरे के साथ Time Spend करना चाहते थे, फिर वो दोनों उस रास्ते पर निकल जाते हैं, अब वो दोनों नेचर का मज़ा लेते हुए चल रहे होते हैं, उन्हें जैसे ही मौका मिलता है, वो दोनों इंटिमेट होने लगते हैं, बट उन्हें कुछ वहीं के उनको आगे जाने ही नहीं दे रहे थे फिर फाइनली पैसे ले दे के ये मामला रफा दफा हुआ अब शेरिल और माइक आगे का सफर जारी करते हैं बड़ शेरिल माइक को गन फेकने को कहती है क्योंकि उसे खून खराबे से बहुत डर लगता है वो नहीं चाहती कि गुस्से माइक किसी पर गन चला दे फिर ना चाहते हुए भी माइक को वो गन फेक देनी पड़ती है माइक और शेरिल अब थोड़ी दूर पहुचते हैं और उन्हें एक आदमी मिलता है और वो इन दोनों को एक लेक का सजेशन देता है कि तुम दोनों को आज की रात उसी लेक के प पहुचते हैं तो उन्हें वैसा ही वियू मिलता है जैसा उस आदमी ने बताया था मतलब उनका यहां तक आना अच्छा ही साबित हुआ शेरिल कहती है इसलिए हमें उन लोगों की बात माननी चीए जो यही रहते हैं फिर आज रात शेरिल और माइक इसी लेक के पास अपना चली जाती है जबकि माइक अभी टेंट में सो रहा था फिर तब ही हम देखते कि एक आदमी शेरिल को पकड़ लेता है शेरिल के चिलानी के आवाज सुनकर माइक जब बाहर आता है तो वो देखते हैं कि वहां तो कोई भी नहीं है शेरिल भी गायब है फिर माइक शेरिल को नहीं पता था इसलिए माइक फिर जंगल में आगे चलता है और शेरिल को ढूंडने लगता है बट इसी दोरान उसका एक पैर ट्रैप में फस जाता है जिससे वो बहुत जखमी हो जाता है उसे बहुत पेन हो रहा था पर थोड़ी देर बाद उसे एक लेडी अपने पास आती दिखती है और वो कोई और नी बलके शुरुआत में टिंबर फॉल्स वाला रास्ता इने सज़स्ट करने वाली लेडी थी लेडी आईडा वो माइक को जखमी हालत में देखकर अपने घर ले जाती है और उसकी मरम पट्टी करती है फिर जब थोड़ी देर बाद माइक को हो काम नहीं करता बट माइक यहां इस लेडी आईडा से बात करने पर एक चेज नोटिस करता है कि वो लेडी इसे बार-बार माइकल कह रही है जबकि यह नाम तो केवल उसके डी कार्ट और बाकी डॉक्युमेंट्स पे ही है इसका मतलब उस लेडी ने माइक का समान भी चुर कर रही हूं फिर माइक इतना सुनके बहुत गुस्से में आ जाता है और वो उस लेडी से पूछता है कि बताओ तुमने शेरिल को कहां चुपाया हुआ है और तुम्हारे साथ कौन-कौन शामिल है यह सब तो आईडा नहीं बताती बट वो इतना जरूर कहती है कि मैंने जा करती है बट माइक उसे मार कर बेहुश कर देता है इसी तौरान माइक को एक हिडिन डोर मिलता है जो नीचे की तरफ जा रहा था धिरे-धिरे उस रूम में आगे बढ़ने पर बहुत सारी माइक को केंडल्स डली मिलती है और तभी माइक को शेरिल भी बंदी हुई मिलती है माइक शेरिल को खोलता है और तभी वहाँ एक भद्दा आदमी आ जाता है जिसे हमने मुवी के स्टार्टिंग में देखा था दरसल ये भद्दा आदमी उस लेडी आइडा का भाई है इसका नाम क्लाइड है वो जैसे ही आता है माइक उससे फाइट करता है ताकि उस टाइ के दौरान शेरिल भाग सके बट क्लाइड बिना चोट लगने के डर से खूप तेजी से लड़ता है और माइक को मार कर बिहोश कर देता है और खुद शेरिल के पीछे जंगल में भागता है शेरिल बिना रुके भागे ही जारी थी उस भद्दे इंसान से बचते हुए और कभी उसे एक गाड़ी आती दिखती है उसमें वही शक्स था जिसने थोड़ी टाइम पहले माइक और शेरिल को एक लेक के पास नाइट स्पेंट करने के लिए सजेशन दिया था तो शेरिल उससे तुरंत हेल्प मांगती है बट वो आदमी तो उसे मार कर नीचे गिरा देत है दरसल ये आदमी उस लेडी आइडा का हस्बेंड है और ये तिनों मिले हुए है फिर वो भद्दा आदमी कलाइट शेरिल को लेकर वापस आ जाता है और यहां कहानी समझ में आती है दरसल ये फैमली बहुत अजीब है इस फैमली के हिसाब से जो लोग शादी से पहले इ होती थी तो उसका मिसकारीज हो जाता था इसलिए वो अब भी बच्चा चाहती है उसकी पूरी आस है अब भी लेकिन उसे बच्चा उसी प्रोसेस से चाहिए जो नॉर्मली होता है कि मेल फीमेल के इंटिमेट होने से हाला कि डॉक्टर्स ने उसे और भी बहुत से तरीके बताए लेकिन उसकी नजर में वो सब गलत तरीके हैं वो धरम के विरुद्ध हैं इसलिए ये लेडी आईडा और उसका पती और उसका भाई ये तिनों मिलकर कपल्स को किटनैप करते हैं और उनकी फॉर्स फुली शादी करवाते हैं ताकि वो उन्हें बच्चा दे पाए जै टाइम गुजारने को कहती है ताकि माईक शेरिल को प्रेगनेट कर सके बट माईक ऐसा बिलकुल नहीं चाहता और नहीं शेरिल ऐसा कौन चाहे गया कि कोई जबरदस्ती उनसे बच्चा करवाए जिसकी वज़े से वो भयानक आदमी कलाइड माईक को नंगा करके बहुत मार आता कि मानो उसकी गंदी नजर शेरिल पर हो लेकिन वो अपनी बहन की वज़े से शेरिल के साथ कुछ भी करनी पा रहा था उसकी बहन बताती है कि मेरे भाई के साथ तो कभी कुछ अच्छा हुआ ही नी एक कार एकसिडेंट में उसका पुरा फेस खराब हो गया और उसकी आवास भी चली गई उसे कभी किसी प्रकार का कोई सुक मिला ही नी फिर अगले दिन लेडी आईडा शेरिल से बात करती है कि वो राजी हो जाए पर शेरिल के राजी ना होने पर आईडा उसकी उंगली कार्ट देती है जिससे शेरिल को बहुत तकलीफ हो रही होती है फिर हमें जाने देंगे बिल्कुल भी नहीं क्योंकि जैसे ही तुम प्रेग्निट हो जाओगी वो मुझे मार देंगे और जैसे ही तुम इनको एक बेबी दे दोगी वो तुम्हें भी मार देंगे इसलिए हमें कुछ भी करके कुछ और दिन ये टॉर्चर सहन करना होगा और इसी कमरा जमीन से 20 फिट नीचे है तो हमारी अवास उपर तक कोई भी सुन नहीं पाएगा और इसी तरह कुछ दिन गुजरते जा रहे थे माइक और शेरिल को मार खाका कर इन दोनों में अब बिल्कुल भी जान नहीं रह गई है दोसरी तरफ हम देखते हैं कि शेरिल की मौम को जिनों ने उस जंगल के आर्मी रेंजर्स के पास कॉल करके शेरिल के बारे में पूछा था अब उन आर्मी रेंजर्स को भी टेंशन होती है क्योंकि इनके इलाके में बहुत से लोग मिसिंग होते जा रहे थे पिछले कुछ दिनों से इसलिए वो इस केस को सॉल्फ करने के जुट जाते हैं वो आर्मी ऑफिसर्स उन लोकल गुंडों से भी हल्प मांगते हैं और बदले में इनाम देने का वादा करते हैं तो उन लोकल गुंडों में से एक को क्लाइट पे शंका होती है क्योंकि कुछ दिन पहले क्लाइट ने उस गुंडे से माइक के बारे में जाएं इसलिए वो अलग-अलग तरीकों से उन्हें टॉर्चर कर रहे थे बट जब अब तक माइक नहीं माना तो वो अब क्या मानेगा उसे उकसाने के लिए वो लोग माइक को गंदी-गंदी गालिया भी देते हैं बट माइक नहीं आता इनके जहासे में बट तब वो लो सामने आती है सबके सामने और ये बात लेडी आइडा के लिए तो बहुत बुरी साबित होगी और बात ये है कि शेरिल पहले से ही प्रेगनेंट है ये प्रेगनेंसी इस ट्रिप पे आने से पहले की है शेरिल माइक को ये गुड नियूस अच्छे टाइम पे देना चाहती बट वो दे नहीं पाई और उसे ये बात ऐसी सिच्वेशन में बतानी पड़ रही है ये सुनके लेडी आइडा तो बहुत ज्यादा ही परेशान हो जाती है क्योंकि ये बच्चा तो फिर शादी से पहले का है और ये उनकी नजर में बहुत बड़ा पाप है तब ही वो लेडी आइडा उसे शूट कर देती है पर उस गुंडे के दोस्त को वो घिडन गेट दिख जाता है वो जैसे गेट ओपन करता है माईक हेल्प के लिए चिलाता है इससे पहले वो गुंडे का दोस्त कुछ करता लेडी आइडा का पती उसे कुलहाडी से मार डालता है फिर दोनों गुंडों की डेड बोडी वहीं घर में ही दफना देता है अब हम देखते कि लेडी आइडा इस बाद से बहुत दुखी है वो ये चाहती है कि हम ये बच्चा अबॉर्ट करवा देते हैं और इसके बाद दूसरी प्रेगनेंसी तक का वेट करते हैं बट उसके पती के हिसाब से ये गलट डिसीजन है क्योंकि इन सब में बहुत टाइम लगने वाला है और इन लोगों के पास इतना टाइम नहीं है क्योंकि माईक और शेरिल को बहुत लोग ढूंड रहे हैं तो अभी इन दोनों को मारना ठीक रहेगा जब इनका चैप्टर क्लोज हो जाएगा तब किसी और कपल को पकड़ेंगे इस काम के लिए तो लेडी आइडा भी मान जाती है जब लेडी आइडा का पती उनको मारने बेस्मेट में जाता है तो माईक उसके गले पे मार देता है और उसे उसी की गन से शूट करके मार डालता है फिर जब लेडी आइडा रूम में आती है तो उसे अपने पती की डेड बोडी मिलती है फिर तभी माईक उसपे भी हमला करता है बट वो भी पूरी जान से लड़ रही थी वो माईक को चाको से इंजर्ड करती है पर तभी शेरिल कुलहाडी से मार कर उसे बेहोश कर देती है शेरिल देखती है कि माईक काफी इंजर्ड है तो वो घर में जाकर आईडा का वाकी टोकी ढूंड कर उस पे बात करना चाहती थी बड सिगनल नहीं आ रहा था और तभी डीकिन वहाँ आ जाता है वो शेरिल का गला दबाने लगता है बट शेरिल भी उसे इंजट करके बाहर भागती है और उसे बाहर दारू की बोटल और लाइटर मिलता है वो आग लगा के बोटल में डीकिन की तरफ फेकती है जिसे डीकिन जलकर मर जाता है फिर वो मा में कुछ जूढने लगती है जो कि उनके काम आ सके और इसी दोरान उसे अपना फोन मिलता है जो लेडी आइडा ने उनके टेंट से चुराया था और इत्तफाक से उसमें सिगनल भी आ रहे थे फिर शेरिल इमर्जनसी नमबर पे कॉल करती है ताकि वो माईक को बचा सके फिर लोग हैपी फैमिली वाली लाइफ बिता रहे हैं पर तब हम लेडी आइडा के बचसूरत भाई का वही बलेड देखते हैं और मुवी हैं पर खतम हो जाती है इससे हम ये अनुमाल लगा सकते हैं कि लेडी आइडा का वो भाई उस दोरान बच गया होगा और वो अब रिव सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूले थैंक यू एंड बबाई